प्रिय मित्रों नमस्कार। सबसे पहले तो आपको नवरात्रों की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज के एपिसोड में मैं आपको जानकारी दूंगा अपने YouTube channel doctor H S Rawat की तरफ से। आज अभी अभी बुध देव राजकुमार बुध नीच हो चुके हैं 31 दिन के लिए। और सबसे बड़ी बात है, 3 दिन के लिए शूल योग बन चुका है। ये बड़ा खराब योग होता है, अच्छा नहीं होता। और ग्रहण योग तो था ही, अभी ग्रहण के समय पर भी शूल, शूल योग था, वो भी अच्छा नहीं था। इसकी पूरी जानकारी दूंगा आपको इस मंत्र के बाद में। ओम उद्बुद्ध स्वागने प्रतजागरहि त्वम इष्टापूर्ते संसृजे थाम्यं च अस्मनत्त स अदस्ते अद्यत्र अस्मिन् विश्वे देवा यजमानस्य सीदत। ओम ब्रां ब्रीं ब्रौं स बुद्धाय नमः। ओम भूर्भुवः स बुद्धाय नमः। प्रिय मित्रों, बुद्धदेव अभी अभी नौ बजकर के छत्तीस मिनट, साढ़े नौ बजे अभी रात के वो नीच हो चुके हैं और ये अभी 31 दिन नीच रहेंगे 10 मई तक। राजकुमार बुध नीच हो जाए, कौन कौन सी राशियों पर इसका इफेक्ट पड़ेगा और उसके दुष्परिणाम क्या होंगे, 5 राशियों पे इसका बुरा इफेक्ट है, वो मैं जानकारी दूंगा। 5 में से 4 पर सबसे ज्यादा नेगेटिव इफेक्ट रहने वाला है। इसकी शुरुआत करता हूं, लेकिन बता दूं कि बुध नीच भी है और अस्त भी है। बुध क्या-क्या नुकसान करेगा 4 राशियों को, वो भी जानकारी मैं आपको दूंगा। क्यों नुकसान करेगा वो भी जान-, जानकारी दूंगा। अलर्ट रहने की जरूरत है। सद्बुद्धिंश्च बुद्धो गुरश्च गुरुताम। बुद्ध बुद्धि का कारक है। मति भ्रमित, पागलपन की शिकायत, टेंशन आना, ये आपको बुध क्रिएट करेगा। चमड़ी के रोग, ल्यूकोडर्मा, स्किन प्रॉब्लम, साइनस की प्रॉब्लम, अस्थमा की प्रॉब्लम, ये सब चीज़ें मानसिक तनाव और डिप्रेशन बढ़ने का योग बनेगा। कौन कौन सी वो 4 राशियां हैं, उस पर इसका क्या इफेक्ट रहेगा और सबसे ज़्यादा एक पांचवी राशि जो मैंने बताई उस पर भी क्या इफेक्ट रहेगा, वो जानकारी भी मैं आपको अभी देता हूं। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक सूचना दे दूं, मैं 16, 17, 18 अप्रैल बम्बई में हूं।
अपॉइंटमेंट लेकर के आप मुझे मिल सकते हैं, Kundli दिखा सकते हैं, Vastu विजिट करा सकते हैं, पूजा पाठ करा सकते हैं, अच्छी क्वालिटी के नगों के लिए आप संपर्क कर सकते हैं। और दूसरी चीज़, अगर आप Delhi एनसीआर में Vastu विजिट कराते हैं तो उसके लिए भी आप हमें संपर्क कर सकते हैं। सुमित रावत के नंबर यहाँ पर आ रहे हैं। चलिए अब मैं आपको जानकारी देता हूँ मेष राशि से। मेष राशि वालों के लिए शूल योग बारहवें भाव में आ रहा है। बारहवें भाव में बुध नीच का है और ये दो स्थानों का स्वामी नीच हुआ है। एक छठे भाव का स्वामी नीच और तीसरे भाव का स्वामी नीच है। इसका मतलब तीसरा भाव छोटे भाई बहनों का है, उनके लिए तकलीफ देह है। आपकी आयु पर भी इसका नेगेटिव इफेक्ट आ रहा है, तो वहां पर भी ये स्ट्रेस दे करके चलेगा। लेकिन यहां बुध उच्च का है और केंद्र में बृहस्पति है, तो यहां नीचभंग राजयोग बन गया है। इसका मतलब आपको इतनी परेशानियां नहीं आएंगी, लेकिन फिर भी तकलीफ आएगी शूल योग के कारण। अगली जो राशि है हमारे पास में, उसकी बात करते हैं कि अगली राशि को क्या प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। अगली राशि है हमारे पास सिंह। सिंह राशि में बुध धन का और व्यापार का, लाभ का, इसका स्वामी नीच होकर के बैठा, अस्त भी होकर बैठा है, मृत्यु स्थान में जाकर के बैठ गया है। लेकिन इसमें नीच तब हो जब बृहस्पति इसको देखे, बृहस्पति केंद्र में हो जाए। ये उच्च होता है अपनी राशि में या केंद्र में खुद चला जाए, वो है नहीं यहां पर। और दूसरा, जिस राशि में ये उच्च होता है उसका स्वामी केंद्र में आ जाए तो वो भी यहां पर नहीं है। तो यहां सिंह राशि वालों के लिए तकलीफ देह है, उथल पुथल यहां पे रहेगी, थोड़ी सावधानी बरतने की आवश्यकता है। अगली राशि हमारे पास तुला। तुला राशि के अंदर भाग्य का स्वामी नीच होकर के बैठा हुआ है, अस्त भी है, लेकिन यह तुला वालों के लिए नीचभंग राजयोग बन गया है। तो कह सकते हैं कि जितने समय ये नीच रहेगा उसे कुछ समय के लिए नीचभंग राजयोग यहां पर बना रहेगा। लेकिन शुक्र यहां पर उच्च बैठा हुआ है तो थोड़ा सा इंप्रूवमेंट यहां पर आएगा, यानी कोई ग्रह अगर वहां पर उच्च बैठा हो तो उसकी नीचता में कमी आ जाती है। अभी अगली राशि हमारे पास में जिसमें नीचभंग राजयोग का प्रभाव हमें दिखाई देगा, उससे बेनिफिट्स हमें मिलेंगे।
मकर राशि तीसरे भाव में नीच हुआ है और केंद्र में बृहस्पति है, नीचभंग राजयोग बनता है, बेनिफिट यहाँ पर मिलने के योग बनते हैं। इसका मतलब ये छोटे भाई बहनों पर तकलीफ देगा नीच होने के कारण, और केंद्र में बृहस्पति आ जाए, चंद्रमा से बृहस्पति आ जाए तो थोड़ा पॉजिटिव होने का योग बनता है। और अगली राशि हमारे पास में जिस पर ये नीच रहेगा, मीन राशि में 31 दिन के लिए नीच और साथ में अस्त भी रहने वाला है। ये एक यहाँ पर तकलीफ है, लेकिन बुध यहाँ पर उच्च का शुक्र है तो कुछ समय के लिए थोड़ी सी कमी आएगी, नीचता में कमी आएगी, लेकिन पूर्ण रूप से नहीं आ पाएगी, क्योंकि 23 अप्रैल को, 24 अप्रैल को शुक्र भी यहाँ से ट्रांसफ़र हो जाएगा, तो इसलिए यहाँ पर नीचभंग राजयोग नहीं बन पाएगा। तो यहाँ पर बुध का जो नीचभंग राजयोग है वो कुछ ही राशियों को मिल पाएगा, जिसमें मैंने आपको बताया मेष राशि को मिल पाएगा यहाँ पर नीचभंग राजयोग। उसके बाद में <clears throat> वृष राशि को नीचभंग राजयोग नहीं मिलेगा और मिथुन राशि को भी यहाँ पर नीचभंग राजयोग नहीं मिलेगा। कर्क राशि वालों को नीचभंग राजयोग मिलेगा यहाँ पर, क्योंकि केंद्र में यहाँ पर बृहस्पति आएगा और ये नीचभंग राजयोग तो एक तारीख तक रहेगा। सिंह राशि की बात करेंगे हम तो सिंह राशि वालों के लिए भी यहाँ पर नीचभंग राजयोग नहीं है। और कन्या राशि की बात करेंगे तो कन्या राशि वालों के लिए भी यहाँ पर नीचभंग राजयोग नहीं आ रहा। तुला राशि वालों के लिए यहाँ पर नीचभंग राजयोग मिलेगा। वृश्चिक राशि वालों के लिए नीचभंग राजयोग नहीं मिलेगा यहाँ पर, तो उनको भी ध्यान रखना पड़ेगा। और धनु वालों को भी यहाँ पर नीचभंग राजयोग नहीं मिल रहा है। और फिर उसके बाद मकर राशि वालों को नीचभंग राजयोग यहाँ पर मिलेगा, ये एक पॉजिटिव साइन आता है। तो चार राशि हो गई हमारे पास में, एक तो मेष राशि हो गई, मकर हो गई, तुला हो गई और कर्क राशि वालों को यहाँ पर ये नीचभंग राजयोग, चार राशियों को नीचभंग राजयोग मिल रहे हैं, जिससे बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव योग यहाँ पर बनता है, एक अच्छा योग बनता है, जिससे कि आपके पास पैसे की आमदनी आने का योग बनता है। तो यहाँ पर ये नीच होने के बावजूद भी चार राशियों पर इसका बुरा इफेक्ट है और चार राशियों पर इसका नीचभंग राजयोग बनता है, जो आपके लिए काफ़ी अच्छा है। इसी प्रकार की नई जानकारी आपको और लेकर के आएंगे। अभी आपसे हाथ लेता हूँ, नमस्कार। और मुझे संपर्क करने के लिए मैं आपको अपना पता देता हूँ, आप उस पर नोट कर सकते हैं, इस नंबर पर भी आप संपर्क कर सकते हैं।